mokama विधानसभा उपचुनाव को लेकर मतदाताओं में जोश दिखाई दे रहा है। यहां लोगों का उत्साह अब परवान चढ़ने लगा है। सभी मतदान केंद्रों पर वोटरों की लाइनें दिखाई दे रही हैं। महिलाएं भी वोटिंग में पीछे नहीं हैं। mokama का विधायक चुनने के लिए वोटर्स की भीड़ उमड़ आई है। लोकतंत्र के इस महापर्व में बुजुर्ग भी अपना योगदान देने के लिए पहुंचे हुए हैं। बता दें कि mokama में दो बाहुबलियों की पत्नियों के बीच की लड़ाई है। ऐसे में मुकाबला बेहद दिलचस्प होने वाला है। आज दोनों उम्मीदवारों के भाग्य का फैसला जनता करेगी। mokama सीट से बाहुबली विधायक anant singh का नाम जुड़ा हुआ है। anant singh कभी जेडीयू में रहे हैं तो कभी पार्टी से बाहर भी रहे हैं, लेकिन उनकी तूती बोलती रही है। 2005 में जेडीयू की टिकट पर उन्होंने एलजेपी की नलिनी रंजन शर्मा को हराया था। 2010 में anant singh ने एलजेपी उम्मीदवार सोनम देवी को हराया था। 2015 में जब लालू नीतीश साथ थे तो anant singh को बाहर का रास्ता दिखा दिया गया था, लेकिन anant singh ने निर्दलीय ताल ठोकी और जेडीयू के नीरज कुमार को हरा दिया। इसके बाद 2020 में समीकरण बदले और आरजेडी की टिकट पर एक बार फिर से anant singh ने जेडीयू के राजीव लोचन शर्मा को हराया। वहीं anant singh के विरोधी lalan singh की पत्नी सोनम सिंह पहली बार चुनावी मैदान में है। lalan singh को गैंगस्टर से नेता बने सूरजभान सिंह का करीबी माना जाता है, जिन्होंने वर्ष 2000 के विधानसभा चुनाव में anant singh के बड़े भाई दिलीप सिंह को हराया था, जो तत्कालीन राबड़ी देवी सरकार में मंत्री थे। ऐसे में मुकाबला तो दिलचस्प होने वाला है, लेकिन कहा यह जा रहा है कि mokama में जिस तरह से anant singh का दबदबा है और महागठबंधन का समर्थन मिल रहा है, इससे anant singh की पत्नी की जीत तय है। नीलम देवी ने भी वोट डालने से पहले अपनी जीत का दावा किया है। हालांकि जनता किसे सर पर बिठाती है, ये रिजल्ट आने के बाद ही तय होगा। सिर्फ खबर दिखाना deswanews का मकसद नहीं, deswanews की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।